सो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jio payments bank के एक नए zero balance saving account के बारे में, जो कि पूरी तरह से यहाँ पे एक zero balance का सेविंग अकाउंट है। इसमें ना आपको डेबिट कार्ड का चार्ज देना है, ना एसएमएस का चार्ज देना है, ना ही यहाँ पर आपको मनी ट्रांसफर का चार्ज देना है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो अकाउंट है वीडियो केवाईसी के द्वारा तुरंत के तुरंत आपका ओपन कर दिया जाता है। इसके लिए आपको किसी भी ब्रांच में जाने की, कहीं भी जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। और जैसे यहाँ पर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, तुरंत आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे फोन पे, गूगल पे, यूपीआई अगर आप यूज करना चाहते हैं तो तुरंत के तुरंत आप उसको यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको लाइव यहाँ पे jio payments bank का जो नया एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया jiofinance, उस एप्लीकेशन से लाइव यहाँ पे jio payment bank का जो zero balance का सेविंग अकाउंट है उसको ओपन करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चैनल पे नए हो और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको हमेशा इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। jio payments bank में अपना एक zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से jiofinance एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहां पर भी क्लिक करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप यहाँ पर इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से आप देखेंगे तो इसका इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखेंगे, अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर ऊपर स्किप हम इसको कर देते हैं, लॉगिन करने के लिए बोल रहा है, चलिए इसको हम यहाँ पे स्किप करते हैं। उसके बाद ये आपसे मोबाइल नंबर पूछेगा तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ चुका है। चलिए हम यहाँ पे ओटीपी को डाल के वेरीफाई कर लेते हैं। अब जैसे यहाँ पे ओटीपी से वेरीफाई करेंगे, यहाँ पे देखेंगे jiofinance लुक्स कर कर आ चुका है। तो यहाँ पे मतलब आप चाहें तो यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हैं, हम इसको अभी नहीं करना चाहते, इसको यहाँ पे कैंसिल करते हैं। उसके बाद ये कुछ परमिशन मांगेगा, इसको अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे इसके होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। कुछ इस तरह से आपको इसका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से आप अपना क्रेडिट स्कोर भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यूपीआई भी यहाँ पे आप लिंक कर सकते हैं, जो भी अपना यूपीआई अगर यूज करना चाहते हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कई सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे नीचे देखेंगे तो लोन का भी ऑप्शंस मिलता है, यहाँ से आप लोन भी लेना चाहें तो ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अकाउंट ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा कि यहीं पे देखेंगे नीचे तो एक बैंक का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सिंपली आप यहाँ पे बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये परमिशन मांगेगा, जिसको कि यहाँ पे अलाउ करेंगे, ठीक है। परमिशन को अलाउ करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा वो यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा। यानी कि अगर आपके मोबाइल में दो सिम लगे होंगे तो पूछेगा कि आप किस सिम से वेरीफाई करना चाहते हैं। अगर सिंगल सिम होगा तो ये ऑटोमेटिक एसएमएस भेज के यहाँ पे वेरीफाई करेगा। तो हमारे मोबाइल नंबर से एक एसएमएस सेंड किया जा रहा है और हमारे मोबाइल नंबर को वेरीफाई किया जा रहा है। अब देखिए हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। अब ऊपर देखेंगे तो दिया ऑफर बाय में jio payments bank एलटीडी, यानी कि यहाँ पे jio payments bank यहाँ पर ये अकाउंट को ऑफर कर रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ बता रहा है कि enjoy 3.5% interest when you open a saving account, यानी कि 3.5% का आपको इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे, स्क्रॉल करेंगे तो उसमें आपको वॉलेट का भी यहाँ पे मिलता है। तो अब यहाँ पे अकाउंट ओपन करने के लिए यहीं पे देखेंगे तो गेट ए सेविंग अकाउंट ये वाला ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखेंगे तो ये थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा और यहाँ पे welcome कर कर आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे ये आपसे मोबाइल नंबर पूछ रहा है तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। ध्यान ये दीजिएगा कि यहाँ पे आप वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक हो, ठीक है।
तो मोबाइल नंबर डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के दोबारा से वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, चलिए हम यहाँ पे ओटीपी को डालते हैं, उसके बाद नीचे यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करके वेरीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ओटीपी डाल के प्रोसीड कर दिया। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपसे ईमेल आईडी पूछेगा, तो यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी भी डाल लेते हैं, हमने यहाँ पे ईमेल आईडी भी डाल दिया है और उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करते हैं। अब उसके बाद देखेंगे तो आपके ईमेल आईडी पर भी एक ओटीपी गया होगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद प्रोसीड करेंगे। तो अब जैसे यहाँ पर ईमेल का भी ओटीपी वेरीफाई कर लेंगे, यहाँ पे देखेंगे इसका कुछ टर्म एंड कंडीशंस आएगा, तो स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे नीचे देखेंगे तो I accept का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ पर I accept के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट टाइप ये पूछ रहा है कि आप कौन सा यहाँ पे अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या सैलरी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। तो आप जो भी अकाउंट यहाँ पे ओपन करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो हम सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे सेविंग अकाउंट के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मतलब जितने टाइप के इसका यहाँ पर अकाउंट होगा वो आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दो तरीके का इसका अकाउंट हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। पहला यहाँ पे है जेपीबी सेविंग अकाउंट, जिसमें कि यहाँ पे जो प्लेटिनम वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मोर बेनिफिट्स के ऑप्शंस पे क्लिक करके और भी इसका बेनिफिट्स देख सकते हैं। चार्ज बिल्कुल यहाँ पे इसका जीरो है, ठीक है। चलिए मोर बेनिफिट्स पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे बता रहा है जो भी इनका बेनिफिट है सब आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे देखेंगे तो एक यहाँ पर विथआउट डेबिट कार्ड वाला भी जीरो बैलेंस का अकाउंट है, मतलब यहाँ पे get a zero balance account with free fund transfer. इसमें आप यूपीआई यूज कर सकते हैं, फ्री एसएमएस का, ये सब का आपको मतलब सर्विस मिलेगा, ठीक है, लेकिन इसमें आपको डेबिट कार्ड नहीं मिलेगा। तो आप जो भी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं आप यहाँ पे मतलब सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डेबिट कार्ड वाला ही यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ताकि हमको डेबिट कार्ड मिल जाए और हम डेबिट कार्ड से और भी अपना यूज कर सके, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखेंगे तो अभी आपसे पैन कार्ड का नंबर पूछेगा, तो यहाँ पे अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देंगे, यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर डालेंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशंस को टिक करके नीचे यहाँ पे जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पे वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपके आधार कार्ड के हिसाब से यहाँ पे जो भी आपका एड्रेस होगा यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो आपका मतलब आधार कार्ड पे एड्रेस है वो आपका सेम एड्रेस है, मतलब अभी आप जहां पे रहते हैं तो अगर सेम होगा तो यहाँ पे टिक करेंगे, सेम नहीं है तो अनटिक करके जहां रहते हैं वहां का एड्रेस देना पड़ेगा, ठीक है। हमारा सेम है तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो लेट्स वेरीफाई योर आइडेंटिटी, तो यहाँ पे अब आपको अपना वीडियो केवाईसी कराना होगा। तो यहाँ पे देखेंगे इसके बारे में बता रहा है, तो नीचे यहाँ पे गेट स्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी एक सेल्फी लेके अपलोड करना होगा। तो यहाँ बता रहा है किस तरह से आपको सेल्फी लेना है, मतलब सेल्फी लेते टाइम आप अपने फेस पे बिल्कुल भी मास्क का नहीं लगाएंगे, ठीक है, कोई भी चश्मा नहीं लगा के रखेंगे, तो ये सब गलती आपको नहीं करना है। नीचे यहाँ पे प्रोसीड टू टेक सेल्फी का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर आप अपनी एक सेल्फी लेंगे और सेल्फी लेके अपलोड करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपनी सेल्फी ले लेते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपसे मैरिटल स्टेटस पूछेगा, यानी कि आप मैरिड है कि सिंगल है, तो उसको सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फादर का फर्स्ट नेम डालना होगा जो भी आपके पैन कार्ड पे है। उसके बाद यहाँ पे फादर का लास्ट नेम डालेंगे, मदर का फर्स्ट नेम, मदर का लास्ट नेम डालेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपसे ये ऑक्यूपेशन पूछेगा, यानी आप क्या काम करते हैं, जैसे कि सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, किसान है, स्टूडेंट है, होम मेकर है, जो भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सोर्स ऑफ इनकम पूछेगा, यानी आपके इनकम का सोर्स क्या है, जैसे हमारा बिजनेस का तो हमने सेलेक्ट किया है तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। एनुअल इनकम पूछ रहा है, यानी सालाना आपका कितना तक इनकम हो जाता है, जैसे हमारा एक लाख से लेकर पांच तक का हो जाता है तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया है। आपका जितना भी एनुअल इनकम हो जाता है आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपसे नॉमिनी ऐड करने के लिए बोलेगा, तो अगर आप अपने अकाउंट में नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो स्किप फॉर नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए आप नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो जैसे ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये रिलेशनशिप पूछेगा कि आप जिसको नॉमिनी बना रहे हैं उनका आपसे क्या रिलेशन है, वो आपके फादर है, आपके मदर है, आपके हस्बैंड है, आपके वाइफ है, क्या है, तो वो आप यहाँ पे रिलेशन बताएंगे। उनका फर्स्ट नेम डाल देंगे नॉमिनी का, नॉमिनी का लास्ट नेम डालेंगे, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, नॉमिनी का कम्युनिकेशन एड्रेस पूछ रहा है, यानी कि जो आपके आधार कार्ड पे एड्रेस है वही नॉमिनी का करंट एड्रेस है या फिर यहाँ पे कोई और है, तो यहाँ पे आप उसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सारी डिटेल सेलेक्ट करने के बाद जैसे प्रोसीड करेंगे तो आपका नॉमिनी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपके अकाउंट का डिटेल्स होगा यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं चार्ज में जीरो बता रहा है और यहाँ पे जो भी मतलब हमारे कार्ड पे नाम प्रिंट होके आएगा तो वो यहाँ पे नाम भी बता रहा है, ठीक है। तो अब आपको कुछ नहीं करना, नीचे टर्म एंड कंडीशंस को टिक करेंगे और उसके बाद प्रोसीड करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका डिटेल्स है, जैसे फैमिली डिटेल्स है, आपका फाइनेंशियल सब डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा जो भी आपने अभी तक डाला है, तो एक बार अच्छे से इसको चेक कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो अब आपको यहाँ पे अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट करनी होगी। तो बता रहा है किस तरह से आपको वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है, जैसे कि मतलब आपके जो मोबाइल का फ्रंट कैमरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा उसी से वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना होगा। आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड यहाँ पे लेके रखना होगा, इंटरनेट कनेक्शन आपका अच्छा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट कॉल विथ एजेंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपकी कॉल है इनके एजेंट को कनेक्ट कर दी जाएगी। उसके बाद वीडियो कॉल पे आप उनको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखा देंगे और एक सिग्नेचर करके दिखा देंगे, ठीक है। उसको जैसे आपका यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, उसका जो भी आपका यहाँ पे अकाउंट का डिटेल्स है सब कुछ आपको मिल जाएगा और आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड भी यहाँ पे तुरंत के तुरंत आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप फोन पे, गूगल पे, यूपीआई आप बना सकते हैं। अब गाइस इसका जो फिजिकल डेबिट कार्ड है, अगर मान लीजिए इसका फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है या इसका आने का कोई होता है तो मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि आप उसको कैसे मंगवाएंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे अभी आपको फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं मिल सकता है, जैसा कि यहाँ पे बता रहा है कि अभी वर्चुअल डेबिट कार्ड ही मिलेगा। तो अभी वर्चुअल डेबिट कार्ड हमको तुरंत यहाँ पे मिल जाएगा जैसे वीडियो केवाईसी को कंप्लीट करूंगा, ठीक है। अब देखेंगे जो भी इनके एजेंट है कब यहाँ पे अवेलेबल रहते हैं, तो यहाँ पे आपको वीडियो केवाईसी सुबह आठ बजे से लेकर रात के साढ़े नौ बजे के बीच में ही करना। अब ऐसा नहीं कि सुबह सात बजे अगर आप यहाँ पे कॉल करने लगेंगे तो नहीं होगा, ठीक है। मतलब आठ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक का इनका टाइम है वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने का। तो इस तरीके से आप यहाँ पे Jio Finance Bank में अपना एक जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।